इस्राइल हमास युद्ध के बीच एरान तेल अवीव पर हमली की तैयारियों में लगा हुआ है और इस हमली के भनक इस्राइल और अमेरिका को लग चुकी है यही वज़ा है कि अमेरिका ने मिडल इस्ट में अबराहिम लेंकन स्ट्राइक ग्रूप केरियर और गाइड़ेड मिसाइल सबमरीन को भीच दिया है लेकिन इन सब के बीच पर्शम इरान में इरानी सीना ने युद्धा भ्यास शुरू कर दिया है और ये युद्धा भ्यास इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉप्स यानि की आई आरजी से ने किया है दरसल इस्माइल हानिये की हत्या के बाद से इस्राइल और इरान के बीच सीधे युद्ध का खतरा बढ़ता जा रहा है जिसके वजह से ये युद्धा भ्यास चल रहा है और ये युद्धा भ्यास पश्यमी इरान के कर्मानशाह प्रांग में हुआ है और इस युद्धा भ्यास के वजह से इस इलागे में धमाकों की जोरदार आवाजे सुनी गई है जिसके वजह से इस्थाने लोग खौफ में हैं। इरान के हमदान के नोजे एयर बेस के आसपास उडान भरने से बचे। हालंकि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि नोटम की ये सलहा 14 अगस्त 2024 को इरान में हुई मिलिटरी ड्रिल से जुड़ी है या फिर नहीं। लेकिन यूज अजेंसी रॉइटर्स ने अपनी एक खबर में दावा किया है कि 9 अगस्त 2024 को दरजनो रूसी जवानों को इरान में फतह 360 क्लोज रेंज पैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम शलाने की ट्रेनिंग दी गई है। और लेकिन रूसी सैनिकों को ये ट्रेनिंग इसराइल के साथ युद्ध के लिए या फिर यूकरेन के खिलाब इस मिसाइल सिस्टम को चलाने की खातर दी गई है। अलंगी ये पहली बार नहीं है जब इरान ने रूस को अपने यहां पर ट्रेनिंग के अनुमती दी हो। इससे पहले 2016 में इरान ने रूस को अपने यहां से सीरिया में हवाई अभ्यानों को चलाने के अनुमती दी थी। और उस वक्त भी रूसी सेना ने हमदान एयर बेस का इस्तमाल किया था। और अब एक बार फिर से ऐसा लग रहा है कि रूसी सेने एक नोजहे एयर बेस को दुबारा इस्तमाल कर रही है। इसको लेकर अमेरी के अकबार दा न्यू यॉक ट्राइम्स ने अपनी एक खबर में खुलासा किया था कि रूस ने उससे एडवान्स एयर डिफेंस स्टम और रडार उपकरणों के डिलीवरी शुरू कर दी है। और हथ्यारों की यह सप्लाई इस्राइल के साथ संभावित युद्ध के हालातों को देखते हुए की जा रही है। अगर ऐसा हुआ तो इरान और इस्राइल सीधे युद्ध के मैदान में आ जाएंगे। पेजिश्कियन का कहना है कि रानी अर्थ विवस्ता इन दिनों काफी कमजोर है और अगर ऐसे समय में इस्राइल और इरान का युद्ध हुआ तो सुप्रीम लीडर का शासन धराशाही हो सकता है। हलांकि रान को रोपने के लिए उसके उपर अंतराश्य दबाव भी डाला गया था। दगारज्वन ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि रान इस्राइल पर हमले के अपने फैसले पर दुबारा सोच सकता है। हलांकि रानी सेना तील अवीफ में मिसाइल हमले के मांग पर अड़ी हुई है जबकि राश्टुपती पे जिश्कियन इसे बचने के लिए कई विकल्प रखे हैं। उनका कहना है कि रानी सेना अजरबेजान या एराग पुर्दिस्तान में इस्राइल से जुड़े सैने अड़ो पर हमला कर सकती है। और इन देशों में हमले से पहले वहां की सरकार को इनकी सूचना भी दी जाए।